हेलो दोस्तों, मैं हूं Rishabh Chatterjee. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले एक क्वेश्चन जो मेरे प्रीवियस वीडियो में आया था। आपको क्वेश्चन दिखा देता हूं पहले क्या था। तो आदित्य सिंह ने पूछा था, this was the question. तो क्वेश्चन था, can I buy this watch और नॉइस टू। तो this watch का मतलब है मैं जो यूज कर रहा हूँ अभी ये वाला वॉच का मैंने Unboxing & Review Video भी बनाया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तों। वो उल्टा है, ठीक है, ऐसा दिखने में है। एंड इस प्रोडक्ट का लिंक, दोनों ही प्रोडक्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो बेसिकली ये वाला वॉच खरीदना चाहिए कि noise ColorFit Pro 3 जो ट्वेंटी नाइनटीन से वो मॉडल अवेलेबल है, एंड ये वाला मॉडल नया नया ट्वेंटी ट्वेंटी वन में लॉन्च हुआ है। तो चलिए कंपैरिजन कर लेते हैं एंड वीडियो को पूरा देख लीजिए। अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। तो पहले तो प्राइस से स्टार्ट करते हैं दोस्तों, which is the main thing. जो noise ColorFit Pro 2 है वो कुछ मतलब एक महीने पहले भी टू ट्रिपल नाइन का मिल रहा था, ठीक है, बट अभी प्राइस कट होके टू फोर नाइन नाइन का हो गया है। वेरा जो ये नया वाला मॉडल लॉन्च हुआ है zebronics का 1220ch, इसका प्राइस है टू सेवन नाइन नाइन, ठीक है। तो अभी ये ज्यादा देखकर नया वाला मॉडल खरीदे कि प्रो टू ही खरीद ले, तो देखते हैं, कंपैरिजन करते हैं, डिस्कशन करते हैं। तो पहले तो स्टार्ट करते हैं डिस्प्ले से। ओके, और एक चीज दोस्तों, आपको ColorFit Pro 2 दिखने में कैसे है वो भी दिखा देता हूँ। So this is the green colour जो मैं दिखा रहा हूँ, और भी अवेलेबल है options, and this is also square model only, दोनों ही स्क्वायर मॉडल है। बट अगर आप फिजिकली आप देखेंगे तो there is a difference. इसका जो स्ट्रैप है दोस्तों, that is the normal, जैसे कोई भी डिजिटल वॉच में रहता है वैसे strap. On the other hand इसका जो आप स्ट्रैप देखेंगे, this is the Apple watch style strap, एकदम सेम। तो इधर आप देखेंगे ऐसे करके लगा के फिर अंदर से लगाना पड़ता है, तो this looks similar to Apple watch, एकदम डिक्टो। दूर से देखेंगे तो एकदम एप्पल वॉच ही लगेगा, ठीक है। तो डिजाइन तो वो हो गया। डिस्प्ले की बात करें दोस्तों तो जो प्रो टू है उसमें वन पॉइंट थ्री इंच का एलसीडी डिस्प्ले आता है, वेराज जो कलर zebronics का है इसमें वन पॉइंट फाइव इंच का एलसीडी टीएफटी डिस्प्ले आता है, ठीक है। तो थोड़ा सा बड़ा डिस्प्ले मिल जाता है। बैटरी लाइफ की बात करें दोस्तों तो स्लाइटली ज्यादा बड़ा है। ColorFit Pro 2 का टू टेन एम एच का बैटरी आता है, इसमें टू हंड्रेड एम एच का बैटरी आता है, तो ऑलमोस्ट सिमिलर ही मिल जाएगा। वाटर रेजिस्टेंट की बात करें तो ColorFit Pro 2 is I P sixty eight, this is I P sixty seven, ठीक है, तो थोड़ा बेटर है I P sixty eight. ColorFit Pro 2 में एस पी ओ टू रीडिंग नहीं है दोस्तों जो इसमें है, तो अगर आपको एस पी ओ टू चाहिए तो उसमें नहीं मिलेगा। नाइन स्पोर्ट्स मोड मिल जाता है दोस्तों उसमें।
ColorFit Pro 2 में। हार्ट रेट, स्लीप ट्रैकिंग दोनों में ही मिल जाएगा, तो that is same thing, no problem there. Camera control की बात करें, बेसिकली रिमोट शटर जो ColorFit Pro 2 में नहीं है, इसमें है वो ऑप्शन कलर फिट मतलब कैमरा शटर का zebronics में। बीपी की बात करें, अगेन इसमें बीपी भी मेजर कर सकते हैं, प्रो 2 में बीपी का ऑप्शन नहीं है। तो ओवरऑल दोस्तों अगर आप खरीदना चाहते ही है एंड 2799 तक अगर आप खरीद सकते ही है तो definitely the Zebronics one is a better option. आपको ज्यादा फीचर्स मिलता है, प्लस लुक वाइज एकदम एप्पल वॉच हो गया है। तो I would suggest you go for this, this will be a lot more value for money. एकदम नया नया मॉडल है तो फीचर्स भी आपको ज्यादा मिल रहा है। तो overall my choice would be the 1220CH। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर आप इंटरेस्टेड है खरीदने में। वीडियो अगर अच्छा लगा दोस्तों तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। आज के लिए इतने ही दोस्तों, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.